कहानी की शुरुआत होती है और हम एमा को देखते हैं, जो कि अपनी बेटी मेडिसिन के साथ रहती है। एमा मोनार्क के लिए काम कर रही होती है। एमा 2014 सैन फ्रांसिस्को में हुई एक घटना को लेकर अभी भी चिंतित होती है, क्योंकि उस घटना में कई लोग मारे गए थे, साथ ही उनका बेटा भी मारा गया था और इस घटना के अभी पाँच साल बीत चुके थे और साथ ही इसी समय से Godzilla भी गायब होता है और मोनार्क पर गवर्नमेंट दबाव बना रही होती है कि वे ऐसे टाइटन को जल्द से जल्द ख़त्म कर दे। एक दिन एमा और मेडिसिन साथ बैठे होते हैं, तभी उन्हें एक बड़े भूकंप का झटका फील होता है। तभी उन्हें एक कॉल आता है जिसमें उन्हें पता चलता है कि ये सब एक टाइटन के कारण हुआ है जिसका नाम मोथरा होता है। वे उसके पास पहुंचते हैं और देखते हैं कि मोथरा बेकाबू हो चुकी थी और साथ ही वहां पर सिग्नल भी काम करना बंद कर चुके थे। और इस सभी घटना का कारण एक अनजान रेडिएशन होती है जिसके कारण मोथरा सभी को अपना दुश्मन समझकर उन पर हमला कर रही होती है। तभी वहां एमा अपनी डिवाइस के साथ पहुंचती है और वह उसका यूज़ करके फ्रिक्वेंसी को चेंज कर देती है, जिससे कि मोथरा शांत हो जाती है। लेकिन तभी वहां पर कुछ लोग आते हैं और उन सभी पर हमला कर देते हैं और सभी को मारकर एमा और मेडिसिन को छोड़ देते हैं। और इन सभी का लीडर एलन होता है, जिससे कि वह डिवाइस चाहिए होती है, इसलिए वह एमा और मेडिसिन को जिंदा छोड़ देता है। एलन एक ब्रिटिश कर्नल हुआ करता था जो कि वर्तमान में एक टेररिस्ट है और एलन का यह मानना होता है कि इस पूरी दुनिया के असली हकदार titans है, इसलिए वह सभी titans को जगाना चाहता है। वह आगे उन दोनों को लेकर अंटार्कटिका के एक आउटपोस्ट पर पहुंचता है और वहां पहुंचकर वहां के सभी लोगों को ख़त्म कर देता है और उस पूरी जगह को अपने कंट्रोल पर ले लेता है, जहां पर मॉन्स्टर जीरो नाम का एक बेहद बड़ा जीव सो रहा होता है जिसे कि वह जगाना चाहता था। दूसरी ओर Monarch पर एक केस चल रहा होता है जिसमें उन्हें Godzilla जैसे titans को मारने के लिए कहा गया था, लेकिन इसी केस के बीच में उन्हें कॉल आता है जिसके कारण डॉक्टर सिरिजावा वहां से वापस आ जाते हैं, जो कि मेडिसिन के पिता मार्क का होता है और वे मार्क के पास पहुंचते हैं जो कि एमा के एक्स हस्बैंड हुआ करते थे। वे मार्क को बताते हैं कि एमा और मेडिसिन को अगवा कर लिया गया है। आगे हमें पता चलता है कि वह डिवाइस मार्क ने ही बनाई थी जिसका नाम ऑर्का होता है। ऑर्का का यूज़ करके कोई भी बड़े मॉन्स्टर से बात कर सकता है और उससे अपनी बात मनवा सकता है, इसीलिए वे उस डिवाइस ऑर्का को वापस चाहते हैं। इसीलिए वे इस डिवाइस को लेने उनके पीछे निकल पड़ते हैं। आगे मार्क को बताया जाता है कि Godzilla के अलावा सत्रह और भी टाइटन एग्जिस्ट करते हैं। आगे उन्हें पता चलता है कि मोथरा गायब हो चुकी है। मार्क सभी टाइटन से नफरत करता है, इसलिए वह सभी मॉन्स्टर को मारने की बात करता है क्योंकि वह किसी भी टाइटन को सेफ नहीं मानता है। तभी उन्हें पता चलता है कि Godzilla उनके बेहद नज़दीक आ रहा है और वह धीरे धीरे सबको डिस्ट्रॉय करते जा रहा है और ऐसा पहली बार हुआ है कि Godzilla उनके इतने पास है।
Godzilla उनके ठीक सामने होता है और इससे सभी डर चुके थे, लेकिन Godzilla किसी को भी कुछ नहीं करता है और वहाँ से वापस चला जाता है। आगे मार्क अनुमान लगाते हुए कहता है कि Godzilla को किसी की तलाश है और उन्हें Godzilla को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि Godzilla शायद ऑर्का के पीछे हो सकता है। तब वे देखते हैं कि Godzilla की दिशा अंटार्कटिका की ओर होती है, जहाँ पर Godzilla का सबसे बड़ा दुश्मन, क्योंकि यह टाइटन सभी titans पर अपना राज करना चाहता है। तभी Godzilla उनकी रेंज से बाहर चला जाता है। मार्क अपने साथियों के साथ अंटार्कटिका पहुँचता है। तो वहीं दूसरी ओर एलन उस टाइटन को जल्द ही जगाना चाहता था। तब हमें पता चलता है कि एमा भी एलन के साथ पहले ही मिली हुई थी और ये सब उसने जानबूझकर किया था और सब कुछ उसके प्लान का एक हिस्सा था। इसलिए जब मार्क उन दोनों को बचाने उनके पास पहुंचता है तो एमा मार्क के बुलाने पर खुद नहीं जाती है और न ही वह मेडिसिन को जाने देती है। और उसी समय वे मॉन्स्टर जीरो यानी गिडोरा को आज़ाद कर देते हैं, जिससे कि वह बेस पूरी तरीके से तबाह हो जाता है। एमा ऑर्का की मदद से गिडोरा को जगा भी देती है। गिडोरा जगते ही उन पर हमला करने लगता है और उन्हें ख़त्म ही करने वाला होता है कि अचानक वहाँ पर एक सन्नाटा छा जाता है और हम देखते हैं कि वहाँ Godzilla पहुँचता है और वहाँ पर पहुँचते ही वह गिडोरा पर हमला कर देता है और दोनों के बीच में एक खतरनाक फाइट स्टार्ट हो जाती है, जिसमें गिडोरा Godzilla पर भारी पड़ता है और वहाँ से चला जाता है। Godzilla बाकी सभी लोगों को बचा लेता है। सभी लोग इस बात से काफ़ी हैरान होते हैं कि एमा ने आखिर यह सब क्यों किया और वह इन सभी मॉन्स्टर को आखिर क्यों जगाना चाहती है। तभी एमा का कॉल इनके पास में आता है, जिसमें वह सभी को बताती है कि उसने आखिर यह सब क्यों किया। वह कहती है कि वह इन titans के ज़रिए सारी दुनिया को बचाना चाहती है। उसने इस पर काफ़ी शोध भी किया है कि आखिर ये सभी टाइटन इतनी तेज़ी से क्यों बढ़ते जा रहे हैं, जिसमें उसे पता चलता है कि इन titans के यहाँ होने के पीछे भी एक कारण है। जबकि हजारों सालों तक हमने इस पृथ्वी पर राज किया है, लेकिन इससे क्या हुआ है? जनसंख्या विस्फोट, वातावरण तहस नहस हुआ है, काफ़ी युद्ध हुए हैं और देखते ही देखते एक दिन सारी दुनिया ऐसे ही ख़त्म हो जाएगी। और इन सभी का कारण हम खुद है, लेकिन प्रकृति ने संतुलन बनाए रखने के लिए इन सभी titans को बनाया है, जो कि यहाँ के असली हकदार है और ये सभी titans ही इस प्रकृति पर संतुलन बनाए रखेंगे। और यही रीज़न है कि मैं इन सभी titans को आज़ाद कर रही हूँ और इनसे हमें ज़्यादा फ़ायदा ही होगा, क्योंकि ये titans जहाँ भी जाते हैं वहाँ पर जीवन फिर से पनपने लगता है और ये सब होता है इनकी रेडिएशन के कारण। और यही हमारी एक आखिरी उम्मीद है, जिस पर बाकी सभी लोग कहते हैं कि यह रास्ता बेहद खतरनाक है, ऐसा करने से सारी दुनिया तबाह हो जाएगी और करोड़ों अरबों लोग मारे जाएंगे। जिस पर एमा कहती है कि ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, वे टाइटन संतुलन बनाए रखेंगे और वह कॉल काट देती है। जिसके बाद सभी लोग एमा का पता लगाने में जुट जाते हैं। इस तरफ हम एमा को देखते हैं, जो कि मैक्सिको में उपस्थित एक बड़े टाइटन को आज़ाद कर देती है, जहां पर लाखों लोग होते हैं और उनके पास वहां से बाहर निकलने का कोई समय नहीं होता है।
यहाँ हम देखते हैं कि एमा बेहद ज़्यादा निर्दयी हो जाती है, क्योंकि एमा वहाँ के लोगों को बाहर जाने का समय तक नहीं देती है। उस टाइटन का नाम होता है Rodan, जो कि एक फायर डीमन होता है, जिसके चलने मात्र से सारा शहर ही तबाह हो जाता है। जिसके बाद वहाँ की सेना उस पर बड़े पैमाने पर हमला करती है, लेकिन वह सारे हमले को नाकाम कर देता है और वह सारे प्लेन को तबाह कर देता है। और तभी वह गिडोरा वहाँ पर पहुँचता है और गिडोरा की रडार पर आते ही Rodan और गिडोरा के बीच में लड़ाई होने लगती है। तभी डॉक्टर सिरिजावा के पास एक मैसेज आता है कि वे सभी वहाँ से दूर चले जाएं, क्योंकि उन्होंने एक हथियार तैयार किया है जिससे कि चार किलोमीटर के दायरे पर मौजूद सारी चीज़ें तबाह हो जाएंगी। वह मिसाइल रास्ते पर होती है और उनके पास वहाँ से निकलने के लिए बेहद कम समय होता है। Rodan को हराते ही गिडोरा इन सभी के पीछे लग जाता है। तभी समंदर से Godzilla बाहर आता है और वह गिडोरा पर हमला कर देता है और साथ ही वह उसके एक सिर को भी उखाड़ कर फेंक देता है। तभी वह मिसाइल वहां पर पहुंचती है और एक बड़ा धमाका होता है, जिससे कि Godzilla मारा जाता है और वहां से गायब हो जाता है और उस समय उसकी हालत काफ़ी ख़राब होती है। तो वहीं गिडोरा को इस हमले से कुछ नहीं होता है और वह समंदर से दहाड़ते हुए बाहर निकलता है और जाकर वॉल्केनो पर बैठ जाता है और वहाँ से अपना सिर फिर से ग्रोथ कर लेता है, जिसे कि Godzilla ने काट दिया था। और तभी वह एक सिग्नल दुनिया में मौजूद हर एक टाइटन तक भेजता है और वे सभी जागने लगते हैं और चारों ओर तबाही मचाने लगते हैं और सभी गिडोरा के इशारे पर नाचने लगते हैं। और यह सब कुछ देखकर खुद एमा भी हैरान होती है। तभी हम मोथरा को देखते हैं, जो कि मानो खुद को एनर्जी से भर रही हो। तो दूसरी ओर डॉक्टर सिरिजावा को पता चलता है कि गिडोरा इस प्लानट का क्रिएचर नहीं है, बल्कि वह किसी और जगह से आया हुआ है, यानी वह एक एलियन है जो कि यहाँ पर राज करना चाहता है। इसलिए वह Godzilla का सबसे बड़ा दुश्मन है और यही एक कारण होता है कि Godzilla Ghidorah को जान से मारना चाहता था। इस समय इनके पास Godzilla का कोई भी सिग्नल नहीं होता है और ना ही उन्हें समझ आ रहा होता है कि वे क्या करें। तभी वहाँ पर क्वीन ऑफ मॉन्स्टर यानी मोथरा आती है, जो कि एक तेज रोशनी के साथ होती है और वहाँ पर एक प्यारा सा संगीत गुनगुना रही होती है। सभी का ध्यान मोथरा की तरफ होता है कि वह उनके लिए कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकालेगी। जिसके बाद हम देखते हैं कि उन्हें Godzilla का सिग्नल मिलने लगता है और वे उसका पता लगाने में लग जाते हैं। और इस समय Godzilla का सिग्नल काफ़ी वीक होता है। वे सभी एक न्यूक्लियर मिसाइल तैयार करते हैं और वे पहुंचते हैं Godzilla के पास, जिससे कि वे उसकी मदद कर सके। नीचे पहुंचकर उन्हें पता चलता है कि ये titans यहाँ सदियों से रह रहे हैं और यहाँ के देवता हुआ करते थे। और वे Godzilla के घर तक पहुँचते हैं, जहाँ पर Godzilla खुद को हील कर रहा होता है। तब डॉक्टर सिरिजावा फैसला करते हैं कि वे Godzilla के पास पहुँचेंगे और इसे जल्दी से हील करने के लिए वे न्यूक्लियर मिसाइल को साथ लेकर जाते हैं, ताकि वह जल्दी से हील हो जाए। और सभी डॉक्टर सिरिजावा को लास्ट टाइम गुड बाय कहते हैं।
डॉक्टर सिरिजावा गॉडजिला के पास पहुंचकर मिसाइल को ऑन कर देते हैं। तब तक बाकी सभी लोग वहां से निकलकर दूर चले जाते हैं। तब वह अपने दोस्त को लास्ट टाइम गुड बाय करते हैं। तभी वहां पर एक बेहद बड़ा धमाका होता है, जिसके कुछ समय बाद गॉडजिला वहां से बाहर निकलता है, जो कि अब पूरी तरीके से हिल हो चुका था और वह बाकी सभी मॉन्स्टर की ओर निकल पड़ता है, जो कि चारों ओर तबाही मचा रहे होते हैं। इस तरह बाकी सारी सेना उन सभी titans पर हमला कर रही होती है ताकि उन्हें कुछ समय तक रोका जा सके, लेकिन उनकी सारी कोशिश नाकामयाब हो रही होती है। साथ ही उनके हथियार भी लगभग खत्म होने पर होते हैं। तो तभी हम मेडिसिन को देखते हैं, जो कि ऑर्का को चुरा कर वहाँ से भाग जाती है और बोस्टन शहर पहुँचती है और वहाँ जाकर वह ऑर्का को ऑन कर देती है, जिसके सिग्नल मिलते ही सारे टाइटन अचानक से तबाही मचाना बंद कर देते हैं। तभी इसका पता एमा को चलता है और वह अपनी बेटी को बचाने निकल पड़ती है। तो इस तरह मार्क और उनके सभी साथी यह तय करते हैं कि वे इस बार गॉडजिला के साथ लड़ेंगे और इस लड़ाई पे गॉडजिला का साथ देंगे। सिग्नल का पता चलते ही गिडोरा मेडिसिन को मारने उसके पास पहुंचता है। तभी वहां पर गॉडजिला आ जाता है और वह गिडोरा पर हमला कर देता है और बाकी सभी लोग उसका साथ देते हुए गिडोरा पर हमला करते हैं। दोनों के बीच एक बेहद खतरनाक लड़ाई शुरू हो जाती है। तभी उन्हें पता चलता है कि गॉडजिला का रेडिएशन लेवल बेहद ज़्यादा बढ़ चुका है और अगले कुछ मिनट में वह फट जाएगा और उन्हें जल्द ही यहाँ से निकलना होगा, नहीं तो वे सभी लोग मारे जाएंगे। गॉडजिला इस समय काफ़ी पावरफुल हो चुका था, लेकिन वह अभी भी गिडोरा को हराने में नाकामयाब होता है। तभी वहाँ पर मोथरा उसका साथ देने पहुँचती है। तब उससे लड़ने के लिए Rodan भी वहाँ पे आ जाता है, लेकिन मोथरा उसे घायल कर देती है। लेकिन गिडोरा अभी भी गॉडजिला पर हावी हो रहा था और उसे अपनी सारी पावर जुटाने के लिए अभी भी कुछ समय की ज़रूरत होती है। वह अब घायल हो चुका था। तब मोथरा अपना बलिदान देकर अपनी सारी एनर्जी गॉडजिला को दे देती है। तभी हम मार्क को देखते हैं, जिसे कि मेडिसिन मिल जाती है, जिसके पास ऑर्का होता है, लेकिन वह इस समय टूट चुका था। वे मिलकर ऑर्का को ठीक करते हैं और सिग्नल भेजकर गॉडजिला का ध्यान भटकाते हैं ताकि गॉडजिला को थोड़ा समय मिल जाए और वह अच्छे से हील हो सके। वे सभी वहाँ से निकल रहे होते हैं कि एमा वहीं पर रुक जाती है और वह ऑर्का को अपने साथ लेकर वहाँ से निकल पड़ती है और सिग्नल का पीछा करते हुए गिडोरा अब एमा के पीछे लग जाता है और उसे वह घायल भी कर देता है। तो दूसरी ओर गॉडजिला खुद को पूरी तरीके से हील कर लेता है और वह खुद के सबसे पावरफुल रूप में आ जाता है, जिससे वह इतना शक्तिशाली हो जाता है कि गिडोरा की इलेक्ट्रिक पल्स का भी उस पर कोई असर नहीं होता है। और अब गिडोरा के सभी हमले गॉडजिला पर कोई काम नहीं करते हैं और गॉडजिला गिडोरा को ख़त्म कर देता है। तब सारे titans Godzilla के सामने आते हैं और उसके सामने आकर झुक जाते हैं, यानी गॉडजिला फिर से बन चुका था द किंग ऑफ मॉन्स्टर।